हरियाणा विधानसभा चुनाव के एग्जिट पोल में कांग्रेस को पूर्ण बहुमत मिलती दिखाई दे रही है, तो वहीं इस बार BJP की सरकार जाती हुई दिखाई दे रही है। लेकिन अभी आठ तारीख को परिणाम आना बाकी है। एग्जिट पोल कभी-कभी झूठे भी साबित हो जाते हैं। वहीं हरियाणा के पूर्व गृह मंत्री और भारतीय जनता पार्टी के दिग्गज नेता अनिल विज ने बड़ा बयान दे दिया है। अनिल विज ने कहा है, सरकार भाजपा की बनेगी और मुख्यमंत्री वो बनेगा जिसे पार्टी चाहेगी। अगर पार्टी मुझे चाहेगी तो अगली मुलाकात आपसे मुख्यमंत्री आवास पर होगी। मैं सबसे वरिष्ठ नेता हूं। यहां पर देखिए, कांग्रेस ने अभी तक अपने मुख्यमंत्री के चेहरे का अनाउंसमेंट नहीं करा है और कांग्रेस में इस बार मुख्यमंत्री की गद्दी को लेकर कहीं ना कहीं आपस में जो दिग्गज नेता हैं वो आपस में भिड़ते हुए दिखाई दे रहे हैं। चाहे बात भूपेंद्र सिंह हुड्डा की करें या फिर बात यहाँ पर कुमारी सैलजा की करें, लेकिन यही सेम स्थिति कहीं ना कहीं BJP में भी है। हालांकि देखिए, एग्जिट पोल में कांग्रेस को पूर्ण बहुमत मिलती दिखाई दे रही है, लेकिन अगर एग्जिट पोल झूठे साबित होते हैं और BJP की सरकार बन जाती है तो मुख्यमंत्री चुनना BJP के लिए भी आसान साबित नहीं होगा। देखिए, भारतीय जनता पार्टी इस बात का पहले से ऐलान कर चुकी है कि इस बार हरियाणा में चुनाव लड़ा गया है वो नायब सिंह सैनी के नेतृत्व में लड़ा गया है और नायब सिंह सैनी को ही एक बार फिर से मुख्यमंत्री बनाया जाएगा अगर BJP की सरकार आती है। लेकिन वहीं पर अनिल विज अपने तजुर्बे को लेकर बार-बार मुख्यमंत्री की गद्दी को लेकर यहां पर दावा ठोकते हुए नजर आए हैं। जब नायब सिंह सैनी को मुख्यमंत्री बनाया गया तो स्थिति ये आ गई थी कि अनिल विज ने अपने गृह मंत्री का जो पद था उससे उन्होंने इस्तीफा दे दिया और काफी ज्यादा नाराजगी यहाँ पर व्यक्त की। अब वही सेम स्थिति एक बार फिर से देखने को मिल रही है। अनिल विज यहाँ पर फिर से ये कह रहे हैं कि अगर पार्टी मुझे मौका देती है तो मैं बहुत अच्छे से पूरे हरियाणा की स्थिति बदल दूंगा और फिर अगली मुलाकात आपसे जो होगी वो मुख्यमंत्री आवास पर होगी। ऐसे में देखिए, अनिल विज के मन में है कि अगर BJP की सरकार आती है तो मुझे प्रदेश का मुख्यमंत्री बनाया जाए, क्योंकि मुझे राजनीति का तजुर्बा है, मुझे नायब सिंह सैनी से ज्यादा तजुर्बा है। ऐसे में कहीं ना कहीं अगर BJP की सरकार बनती है, आठ तारीख को जो परिणाम आएगा उसमें, तो कहीं ना कहीं BJP के लिए मुश्किल होगा यहाँ पर अनिल विज को मनाना, क्योंकि इस बार अनिल विज ने भी देखिए जिद ठान रखी है। अब ऐसे में देखना यही दिलचस्प होगा कि आखिरकार आठ तारीख को किसकी सरकार बनेगी। लेकिन चाहे सरकार कांग्रेस की बने या फिर BJP की, दोनों के लिए मुश्किलें जरूर खड़ी होती दिखाई दे रही हैं।